इंडिया अलाफ जुर्ण के खिलाफ आवाज हम जब भी बाबाजी के पाँ जाएंगे ना तो हम बहुत सारी बाते करेंगे आशिक बात लेंगे देखना उनके उपाय से तुम जल्दी ठीक हो जाओगे अब कोई बात में कितने बुरे हो मानव देखो मेरी तारीव भी नहीं कर रहे हूँ आपको याद है ना लाल गुलाब आप हर रोज मेरे लिए लाल गुलाब लाते थे जब भी में लाल गुलाब को अपने बालों में लगाते थे अब मेरे कितनी तारीफ करते थे इतम पागलों के तरह मानव मुझे फिर से वही पागलपन अपनी आँखों में देखना है वो बाते सुनना चाहते हूं वो बात जो हमने साथ में बिताया वो फिर से बिताना चाहते हूं मानव मुझे पता है यह सब कुछ बहुत जल्द होगा फैसे आपके आत्मा आपके शरीर में आजाएगे मैं मा बनूगी और अब पापा बनेंगे आधा काम हो गया है बस कुछ और दिनों की बात है प्रिस अब ठीक हो जाएगा आप समझ रहना में क्या कह रहे हूं अब समझ ही रहोंगे हमारे देश के हर समाज में हर धर्म है शव का जितना जल्दी हो सके अंतिम संसकार हो जाए उतना अच्छा माना जाता है तैस समय से अधिक शव को घर पे रखना ठीक नहीं माना जाता है नमश्कार मैं हूं अमित पचोरे और आप देख रहे हैं क्रायम अलड़ ये औरत अपने पती के शव के साथ अजीब सा व्यवार क्यों कर रहे थी ऐसा जैसे कि इसका पती मरा नहीं जीवित हो क्या ये अपना मानसिक संतुलन खो चुकी थी या फिर ये स्विकारने के लिए तयार नहीं थी कि इसके पती की मृत्यू हो चुकी है क्यों ये अपने पती के शव से बाते कर रही थी और बार बार एकी बात क्यों धोरा रही थी कि ये दो चार दिन बाद वापस लोटाएंगे क्या ऐसा हो सकता है क्या मरने के बाद इंसान वापस आ सकता है इस औरत को इतना विश्वास क्यों था कि इसका पती वापस आ जाएगा आए देखते हैं इस चंचर अराम से हाँ बस होई गया मानव आप किसी अच्छे डॉक्टर को क्यों नहीं दिखाते हो कब तक इस देशी मानम से काम चलाते रहेंगे अब बाबाजी कोई दिखा दो और आपसे चंचर क्यों इश्व बना रहे हूं मैं इश्व बना रहे हूं ऐसा कुछ नहीं है आज मैं आपकी एक नहीं सुनने वाले हूं आपको मेरे साथ बाबाजी के पाद चलना ही होगा तु भी चली जाओना बाबाजी पर मेरा अटूट विश्वास है शद्धा भी है इसलिए मैं तो जाओंगी पर मानव ये बात हमारे बच्चे से जुड़ी हुई है इसलिए आपको चलना चाहिए ना और बाबाजी ने खुद कहा है कि आपको भी ले आओ मुझे पुरा यकीन है कि वो कोई ना कोई उपाए तो ज़रूर बताएंगे पीज चल लो ठीक है बहुत कुछ और में बाबाजी को भी बताती हूं कि आपा रहे है ठीक है वो अपसे कुछ बात करने है दरा हो ना रभी बाफ करने में शरम आती है किया मानो आप नाराज कर हो रहे हैं तो ऐसी बात कर रहा है आजी ज़ाजी बस दो मिन कुछ बात करने है अरे बोलो नए पैसे मांगने है तुम भी नए उससे छिपा कर इसी तरे इसको पैसे दिया करें भाई होने का बहुत फायदा उठा रहा है ऐसी बात नहीं है जेजाजी पैसे नहीं छेए और जितने लिया है न हम आपस कड़ूगा जॉप मिलते ही पाई पाई लटा दूगा अपकी इसी तरह भाई को प्यार दिखाती रो पॉकेट में पैसे भरती रो पसानी कब कमाएगा मैं नाश्रा लगा दियूँ आप जल्दी से त्यार हो जाएगे बाबाजी के पास जाना है फीक है रभी गार्डन के सारे कौधां में पानी डाल देना डाल दूँगा आपको तो भरोसा है नहीं और फार्दा उसी को होता है जो भरोसा करें नहीं नहीं बाबाजी इन्हें विश्वास हो गया पूरा विश्वास है आप पर बस अकवान के खृपा से हम एक संतान हो जाए और हमें जीवन में कुछ नहीं चाहिए अरे तंत्र विद्या में तो इतनी शक्ती होती है कि मुर्दे में भी जान जाल दे यह आईरवेदिक दवा है सुबा शाम रोज एक एक गोली लेते रहना तो उम बहुत जल्दी पिता बन जाओगी है और हां गरवती होने के सुचना मुझे अवश्य देना बबाजी वो दवाई अगर सुबा साम खाएंगे तो मर जाएगा यही ना उसे तो मरना ही होगा उसके मरने का इंतिजाम उसकी पत्नी ही कर रही है उसकी पत्नी उसे जो गोली देगी ना और स्लोप वाजन है एक बार इंसान जहर से तो बच सकता है लेकिन स्लोप वाजन से स्लोप वाजन से बचना संभाओ या संभाओ माना लीजे दवाई लेनी है ना आपको थैंक यू थोड़ी चाह मिलेगी? हाँ बिलकुल पांच मुट पिल लाई अरे अवरेश क्या हाल है वाज से कम बढ़िया वो सीमें का ओडर देकर आरहा हूँ पिल बढ़ो ना और साले साथ मैं आपका साला नहीं हूँ अरे यार तु मेरे बेस्वें का साला इसलिए साला बोल दिया तु तो बुरा मान गया यार ये ऐसा ही है अच्छा काम शुरू हुबा सुवास चुराय वाली सड़क का नहीं अभी नहीं वो लेवर नहीं मिल रहे जेना क्या लगता है सुदामा इंटर कॉलेज वाली रोड का कॉंट्रेक्ट मिलेगा मुश्किल लग रहा है मेरे इसाब से वाजपई वाली फर्म को मिलेगा वो हमें मिलना मुश्किल है आपको भी मिल सकता है मैंने कहा ना एक बार आप भी बाबाजी के पाँ चलेंगे ना तो आपके सारे काम हो जाएंगे लेकिन तुमारे अंदविश्वास को हम अपने बि चलो फिर मैं चलता हूँ और गल गल्वाफिसर मिलता है यह माना क्या हो चकर सा लग रहा है यार मैं पलिले पानिला आप माना वो में काम करो तुमाज घर पर आराम करो ठेक है काम ऐसा महल दो बूजर बस वो सुभास्ष्वाज चुराहे वाली रोड की फाहिल देदो रवी, पेट पर एक फाइल रखिये, प्लीज लेकर आना, आदे नी लाया, ये लो, अमिश्वे, रवी, ये आवाज कैसे थी, वो मुझे गलती से आवाज गरी गया, क्या, अरे कोई बात ने दूश्रा आजाएगा, इतना के ओवर अरे कर रही हूँ, क्या बोला, क्या बोला, ओवर्यक्ट कर रही है, आठ पी से, वेल्जन से लाया था, जब लाइफ में दोर उप्या कमाएगा, तब उसकी वेल्डिय होगी, क्या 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 आपने, इसे हाथ ने उठाना चाहिए था, अरे, कोई बात नहीं, रभी समझ सकता है कि माना थोड़ा परिशाना, आनव कोई बात निया, आइंदा से ऐसा नहीं करे गई है, रभी को थोड़ी देर के लिए अपने साथ ले जा रहा हूँ, चल रहा हूँ, सोरी, मुझे हाथ नी उठाना चाहिए, वो आएगा मापी माम होँगा, पंचर, यह सिरो मनी बाबा जी भी ना, पहले स्लो पोईजन दिये और अब इतना खतनाक जहर, इनका पती कल की सुबा उठेगा नहीं, बलकि उठ चुका होगा, नाउसकार चंचल जी, हरे सदानम जी आप यहां हमस्ते, सिरो मनी बाबा जी ने यह दवाई दी है, आपके पती को खिला दीजे, उनका फोड़ा ठीक हो जाएगा, पर उन्हें कैसे पता कि मेरे पती को, बाबा जी महान है, अंतर्यामी है, उनको सब पता चल जाता है, आप बाबा जी को मेरी तरक से धन्यवाद कहती जे, जरूर, साब बाबा की महिमा, मानव, ये लीजे आपकी दबाई, ये वही दबाई है ने, जो बाबा जी ने दिया था, हाँ, ये वही दबाई है, आप इसे ले लीजे, आपको बहुत अच्छी मीम दागी, थैंक यू, the time you अब आप सौजए गवर, अलाम से, त Commun अई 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 ।男 जए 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 पड़ हो चुआू, हम एक उखम ऊचिहां? भो, आथ .... भो, यूए .... ऺो, चर्ब मैं उंधू büy हो कि जा रे भूग टे लिया जखे इंचे जा हो था पो हैं जिजेंग이 जिजाव कहा आ है कना जिजाजी जीप कहा हूट है इंगपिल क्यूंध पॉर कर कियोंते व्हेया जो पापाजी ने कु दभाई भेजी दिखी कैस दभाई के वज़ अस कुछ नहीं भाख़। मैं अबी पूली सो फोन जारा है कुछ तर गलत जरूर हुआ है ने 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 तरफी मुझे मुझे पूरा भीश्वास है। तुक पहले उन्हें पोन कर वो अंतर यामी वो सब बता देगे कि क्या हुआ उन्हें पून करके बुला यहां पर है मानव हलो अलो शुकर मुने जी आप चले यह पर आजाएं मानव अंदविश्वास को अंदविश्वास इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें इंसान इस कदर अंदा हो जाता है कि उसकी सोचने समझने की शक्ती शीन हो जाती है उसे जिस रास्ते पर ले जाया जाता है वो उसी रास्ते पर चलता जाता है चंचल जिस तांत्रिक के पास मा बनने की आस लेकर गई थी उसे इस बात का जरा भी एसास नहीं था कि वही तांत्रिक उसी का इस्तिमाल करके उससे उसके सुहाग को हमेशा के लिए छीन चुका है आगर इस तांत्रिक ने इतना जगन अपराद किया क्यो चंचल की पती मानव की हत्या से आखिर उस तांत्रिक को क्या फाइदा था क्या चंचल पुलिस के पास जाएगी क्या उसे कभी पता चलेगा कि उसके पती की हत्या की बज़े क्या थे ये बाबाब तुम सदोह रहना चाहती हो कि विदोहाओ लेकिन लेकिन बाबा ये तुम ये मरे नहीं है इनकी आत्मा यात्रा पे है ये गहरी नीन में कभी-कभी ऐसा होता है कि आत्मा शरीर से निकल कर सुक्स यात्रा पे चले जाती है और बाद में पुना वापिस लाजाती है हादी दी मैंने इसकी बार में सुना है इंग्लीश में इसको एस्टरावल कहते है बिलकुल सही मैं उस आत्मा को जोड़कर वापिस शरी में डाल सकता है ऐसा काम कोई और नहीं कर सकता है वर्सों की तपस्या के बाद मैंने इस सिद्धी प्राप्त किये तो तो बाबा जी अब बताये नहीं क्या करना चाहिए तुमीने अपने पास रखो इसे बाते करो मैं जग करोगा और उसके बाद इने पुना जीवन दान मिलेगा लेकिन इसके लिए इसके लिए तुमें मेरे उपर विश्वास रखना होगा वरना ले जाओ अपने पती को दो पुलिस को हग करवादे इसको शरीर को नहीं बाबा नहीं मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगी मैं किसी के पास कुछ भी नहीं जाओंगी कहीं कुछ नहीं बोलूगी अब जैसा क्या होगे जैसा को बोलोगे मैं भी करूँगी बस आभी ने जिंदा कर देजे इन्हें मेरे पास आई है भरोशा रखो भरोशा रखो भरोशा रखो रवी तु खाना काले मैं अभी आई जैसे जमी कहां जा रही हो आए तेरे जिजाजी को सुकते ने भूख लगी ओगी ज़ोने अब ही हाई कितना अछा समय मेताया हमने साथ में लुट है, कितनी प्यारी प्यारी बाते हैं आपने मेरे साथ पर कोई बात नहीं महनब, वो अच्छा सम है, फिर से आयका अब फिर से मेरे साथ, प्यारी प्यारी बाते करेंगे अज पूरे दिन से आपने कुछ नहीं कहा, बात भूप लगी होगी न headset इसलिए मैंने आपका फेवरिट प्रमवेच सूप बनाया है आपको बात पसन देना यह वाना सूप जय बावा चंचल यह मनुष्य के शाओ की राख है इसकी सहाता से हम मानों के आत्मा को दुबारा शरी में बुलाने का प्रयास करेंगे समय लग सकता है लेकिन तुम हिम्मत मतारना बस तुम यह समझ लो कि तुम सावित्री हो और सत्वान के प्राणों को दुबारा वापिस दाने का प्रयास कर रहे हैं यह जल मेरे वर्षों की तपस्या का फल है इसमें बस मिला हुआ है तुम इसे रोज रात को मानव के शरीर पर डालना देखना चमसकार होगा आगे क्या करना है और कैसे करना है यह मैं तुमें बाद में बताऊँगा करना है मानव काहा है पहें कबसा उसका फोन ट्राई कर रहा हों फोन भी बंद यह उसका कामाम करना है नहीं तरणा उसको ने ने ऐसी कोई बात नहीं है तो अच्छली हमारा छकड़ा हुआ है तो शायद गुस्से में फोन बंद कर दिया हुआ कमाल यह ऐसे कैसे कर सकता हुआ जैसी वापस आएका तो उसको कहना कि मुझे कॉल करें अच्छा भाभी एक पर पेपर पे साइन करना था एक नई जमीन खरीद रहे है तो आपी के नाम पर खरीद रहे है मानव ने कहा था मेरे नाम पर अज तक जितनी भी प्रॉपर्टी खरी है चाहिए घर हो जितनी भी जमीने हो अपनी ओफिस की बिल्डिंग हो सारा बिजनस आप ही के नाम पर है यहां साइंग करें अपसे बहुत प्यार करते हैं ज्यादा दिन तक नराज नहीं रह पाएगा है हाँ उनकी लॉट में का तो मैं भी बेस सब्रेश दाजार कर रहे ह तो ठीक है मैं चलता हूँ वो आएगा तो उसे कॉल करने मुझा ठीक है चंचल कहां रहती है तुम चलो ना सेल लगिये शॉपिंग करने चलते हैं ने माया आज नहीं चलते है मेरा ना सिल में बहुत दर्थ हो रहा है कल चलते हैं मैं बस थोड़ी ते सुना चाहते हूँ ठ ठीक है कल मिलते हैं चंचल इतना हड़बढा कर क्यों बात कर रही थी सब काम आम छोड़कर वो तो शॉपिंग के लिए आ जाती थी आज पता नहीं उसे क्या हो गया है कितना सोते हो मानब अब बस भी करो अब जल्दी से उठ जाओ ना अगर नहीं उठेना तो मैं भी ऐसे सोचाओंगे आपके बेना कुछ भी अच्छा आने लगता हाँ जी सब कुछ आपके आदेश अनुसार हो रहा है हाँ बैठे हो गया है आगे है अब आप जल्दी से आजाईए आगे हैं तुम्हारे अपराद पे शाथी ये लीजे आपकी लक्षमी और ये बताइए लाश कैसी है थड़ी तो नहीं लाश नहीं चड़ेगी वो केमिकल वाला ये लगवा दिया इस पर न सड़ेगी न गंधायेगी तैसे रवी थैंक्यू सो मच अगर तू हमारा साथ नहीं देता न तो ये प्लान इसना असानी से नहीं हो पाता जब भी देखता हूँ तो अपने जीजा से मारी खा रहा हो अपर शरम नहीं आते थे अगर वो मेरे जीजा नहीं होता ना तो कपका जान से मार भी आ दिया होता हुआ है ये भी सही तैसे या रभी ना तो धर पसको जौब है ना धरी जे में पैसा है तेरी तो वहालत हो यस्ते से हटाने में मदद कर। 20 लाक रुपे और दूँगा ठेक है आगे का क्या करना है? बाबाजी अब आगे आपको कुछ नहीं करना है जो भी करना है रवी को करना है मुझे? मुझे क्या करना है? ये लो क्या है ये? खोल के तो देखो ये तो गन है हाँ लेकिन इसको अभी यूज नहीं करना है सबसे पहले तुम्हे इस फाइल पर अपनी बहन के साइन लेने और उसके बाद चंचल को रास्ते से हटा देने बस उसके बाद घर में ना सारा समान इधर उधर फैंक देना ताकि लूट का मामदा लगे लेकिन तुमने कहा तक के तुम मेरी बहन के साथ शादी करोगे अरे यार चाहता तो मैं भी यही था लेकिन तेरी बहन ऐसा कभी करेगी नहीं और अगर वो नहीं मानेगी तो हमारे पूरे प्लैन पर पानी फिर जाएगा इसलिए तुझे अपनी भेन को रास्ते से हटाने ही पड़ेगा मैं ऐसा नहीं कर सकता अगर तुम ऐसा नहीं करोगे ना तो हमारे साथ तुम भी जेल जाओगे तुम जानते थे वो गोली नहीं जहर है फिर भी तुमने ऐसा होने दिया तुम उसे घान में रहते हो इसलिए मडल का पहला शक तुम्हारे उपर जाएगा समझ गए आपको याद है ना लाल गुलाब आप हर रोज मेरे लिए लाल गुलाब लाते थे जब भी मैं लाल गुलाब को अपनी बालों में लगाते थी अब मेरे कितनी तारीफ करते थे वेतम पागलों के तरह मानव मुझे फिर से वकी पागलपन आपकी आँखों में देखना है मुझे पता है यह सब कुछ बहुत जल्द होगा फिर से आपके आत्मा आपके शरीर में आ जाएगे और मैं मा बनूगे आप पापा बनेंगे आधा काम हो गया है बस कुछ और दिनों की बात है माजी का पूँ नमस्ति माजी बेटा मैं मानव को कितने दिन से फोन कर रहे है उसका फोन ही नहीं लग रहे कहां है वो माजी मैंने बताया तो था कि वो बिजनेस के सलसले में कुछ ऐसे ही आएंगे मैं आपको बता तूँगी अब परिशामत हुए ठीक है विटा दियान रखना जी माजी रखती हो रवी आजा अंदर क्या बात है तुम परिशान लग रहे हो कुछ ने दिदी अपने जीजा जी के वज़े से परिशान है ना पर तू चिंता मत कर वो बहुत ही जल्द हम सब के बीच में लोटाएंगे दिदी ये पेपर साइंग कर दो ना ये किस चिस के पेपर है वो मैंने नहीं जॉब के लिए अपलाई किया ना तो बस उसके वेरिफिकेशन के लिए अरे बाबरे इतने सारे पेपर्स सब पढ़ने पढ़ेंगे आपको बस साइंग करना है अब लोकल गाड़ जेन हो ना मेरी तो उसे के लिए बस कहा करने है आई कहा पे पस हो जे सुन तुझे पस हो जे तुझे इतना पसीना क्यो आरा है तब बे तो ठीक है ना हाँ दीदी ऐसे कुछ यह नहीं मैं ठीक हूँ चीक है मैं चलता हूँ बाबाजी चंचल का फोन अलो बाबाजी और कितने दिन लगेंगे मुझे बहुत डर लग रहा है चंचल आस्था और धहर यहीं सफलता की कुझी है मैं यहां जब कर रहा हूँ और जल्दी वहां आकर मानव के साथ पूरी क्रिया करूँगा आप जो भी क्रिया करने वह जल्दी कीजे किसी को कुछ नहीं बताऊंगे रक्तियू प्रणाम खश्राओ दीदी उठो उठो दीदी चल चल दीदी उठो रभी रभी च्या हो रभी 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 तुम्हें क्या तर रहे हु रभी रभी कोई दूर चल आजाए तो लौट के फिर क्यों ना आए प्रेम में सारी रात चलू मैं तुम आओ तो चेहन आजाए कभी कभी यू भी लगता है कि जैसे मुझे कोई बुलाए दूर कहीं दूर कहीं वही जहां से कोई लौट ना पाए लेकिन तुम्हें आना पड़ेगा तुम्हें मेरी प्रेट चो बुलाए तूर कोई कैसे जाए वही जहां से कोई लौट ना पाए वही जहां से कोई लौट ना पाए माँची आप जीतिरो पड़ेगा आप रहे हो अचानक कुछ काम थाए क्यों बेटा बिना काम के बेटे के घर नहीं आ सकती एक बात बताओ मालव ऐसे किस काम के लिए विदेश गया है जहां से अपनी मा को फोन नहीं कर सकता माजी मैने आपको बताया तू था एक काम किजी आप थोड़ी देर आराम कर दूचे पांच घंटी की जर्नी करके आई है मैं आपके लिए चाय बनाते हूं रे रे देभाव ये मालव बिना परसो दिवाली है बेटा आकर घर से बाहर हो तो लक्षमी कैसे घर आएगी इसलिए मैं यहां खुद आई दिवाली मनाने अरे अंटी आप नमस्ते जीते रहो बेटा रवी माजी तुम्हारी कमरे में सोईगी तुम यहां हौल में सो जाना ठीक है अरे नहीं पहुँद क्यों रवी को परेशान कर रहे हूं वहां गेस्ट्रूम है ना मैं वहां सोचाँगी अरे नहीं माजी वहां तो बहुत सारा सामन है अब वहां कैसे सो पाऊगे इसके कमरे में आप सोचाए ना कैसा सामन माजी आप अभी अभी आई है वहां आराम किये फ्रेश हो जाए जाए पर बात करते है ना अच्छा ठीक है तब तुस्से काम होने नी वाला था तो तुन्हें पैसे क्यों लिये मुझसे दीद्यू को मारने के बाद में ने हुई थी इन पेपर्स पर सायन कराग दिये मैंने अब बस मैं अपनी बहन को अपनी हातों से नहीं मर सकता अ जब वहां क्रिया चल रही होगी न मैं वहां कर चंचल की क्रिया कर दोंग फिर उन दोनों की बौडी को ठीकाने लगा दिएंगी लेकिन वहाँ जीजाजी के माता जी आ गई है अब वहाँ पर ये सब नहीं हो पाएगा अरे यार एक और पंगा परसो दिवाली है ना तो सारे लोग अपने घरों में ही होंगे बस तूस पुरिया को ना एक घंटे के लिए घर से भार ले जाना बस उसी के बीच हम काम खतम कर लेंगे क्यों बाबा जी इतना तो कर लेगा ना ठीक है हो जाएगा अब मैं चलता हूँ अमिश्ची मानों की मा भी वहाँ आ गई है ये लड़का कभी भी मूझ खोल सकता है ये दोनों आपके लिए खतानाक सावित हो सकते हैं एकदम सही कह रहे हो बाबा एकदम मेरी तरह ही सोचते हो अकर उसकी मा चंचल को वहाँ नहीं देखेगी न तो शक्त उसे होगा इन कोई बात नहीं इन दोनों को खतम करने के बाद जब ये दोनों वापस आएंगे अमिने भी खतम कर देंगे लेकिन अमिशी इसे खत्रा और बढ़ जाएगा 80 करोड की प्रॉपर्टी है बाबा जी आपको 25 लाख रुपए देने वाला था ना अब 50 लाख रुपए दूगा 50 लाख बस तुम दोनों मेरा ये काम करवा दो ठीक है मिश्टी काम हो जाएगा ये बाबा सकते शरण की ये हो बहु उस कमरे में क्या ऐसा है कि कोई सो नी सकता जी वो नहीं माजी ऐसा खुछ नहीं है बहु चलो हम उस कमरे की साफसफाई करते दिवाली में ना पुरा घर साफ होना चीए वरना लक्षमी रूड जाती है स्वच्छता से ही लक्षमी खर आती है चलो चलो पर माजी मैं कहा है रूड़ा ये ऐसा कुछ नहीं मैं कर लूगी माजी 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 मैं पुरा खर साफ कर दे ये तो लोग है हाँ मैंनी लोग कर कर रखा है गंदा है ना कमड़ा इसलिए माजी मैं अब क्यों परेशान हो घूड़ा है माजी आप क्यों परेशान हरेए वैं साफ कर दूगी इस बाखी भी तू कबरे की साफ सफाई करनी चाई तू चावी ले का अ ओ रोमेह अम। ऐस जाहो ना च्ला चंदी चावीली कि रहाँ माजीद, मैं एक आम केजिए, आपको साफ रफाई करने था, मैं कम्री की सफाई कर दोगी, आप आराम केजिए, नहीं, तुम खोलो, दोने तो मुझे चावी था, नहीं, नहीं, मैं खोल देती हो, खोलो चल्दी एक पार फिर से सोच रहें, माजीद, इसमें सोच रहा क्या है, कम्री की साफ सफाई करने है, बेटा, खोलो यहां तो, कुछ में नहीं है, हाँ वही तो, कुछ में नहीं है, वो यह बेड है ना, उसका प्लाई ठीक नहीं है, तो मुझे लगा आप ठीक से सोनी पाऊगे, इसलिए सामान का बानाव कर दिया मैंने, अच्छा, कुछ साफ सफाई तो नहीं करनी है, चंचल अंद विश्वास में पूरी तरह से अंदी हो चुकी थी, उसे इस बात का विश्वास हो चला था, कि तंतरीक अपनी तंतर विद्या से उसके मृत पती को जीवित कर सकता है, वो इस सचाई से पूरी तरह से अनविग गी थी, उसे जरा भी अंदाजा नहीं था, कि वो किस गहरी साजिश का शिकार हो रही है, वो जो भी कर रही थी, यहां तक की अंद विश्वास भी, वो सब कुछ अमिश्के शडियंत्र का एक हिस्सा था, लेकिन आगे जो होने वाला था, वो बहुत ही भयानक था, शडियंत्र के अगले हिस्से में, चंचल की मौत भी लिखी गई थी, क्या चंचल की जान बच जाएगी, वहीं दूसरी तरफ सुमित्रा जो एक मा थी, उसे जब पता चलेगा, कि उसके बेटे क्या मृत शरीर दस दिन से उसके घर में पड़ा हुआ है, तब उस पर क्या भीतेगी, आए देखते हैं, नहीं ने चंचल हमें सारी क्रियाएं आज ही करनी होगी, आज दीपा वली है, और दीपा वली की रात को तंतर विद्या सा जुड़ी बहुत सारी क्रियाएं की जाती है, काला जादू, टोना टुटका सब आज ही होता है, आज बापा जी, मैं आपकी बात समझ रही हूँ, मैं क्या कर सकते हूँ, मेरी सास मेरे घर आई हुई है, कैसे होगा, ये तुम जानो, लेकिन एक बास समझ लो, अगर आज ये क्रिया पूरी नहीं हुई, तो तुम अपने पती से हाथ हो सकती हो, ने, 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 ऐसा, ऐसा कुछ नहीं होगा, मैं कुछ करती हूँ, ठीक अब मैं, तुम हैना मेरे काम करना होगा, तुम्हें आ के बाहर जाना होगा और उने पस लगभक één गंते के लिए विजी रखना आइखना है, लेकिन क्यों? क्यों क्या मतलब है समाल जौप मात कर अभच अद चेहरी नो ऐसा करता, अचै टीक है वहू, जी माजी, वहू, हम रभी के साथ ना, मॉडल टाउन की दिवाली देखने जाते हैं जी, ठीक है माजी तुम ही चलो ना, हमरी साथ नहीं माजी, मैं घर पर ही नहती हूँ, ऐसे भी आप ही कहती है ना, कि दिवाली के दिन दर्वाजा बन नहीं करते ठीके मिटा, चलो रभी मिटा, चलो बाबा जी, माजी भी बाहर चली गई है, अब वो नहीं आएंगी तो आप बता दीजी कि आप कब तक आएंगे ओम हीं सींक रिंचा मुन डcej नामँ, ओम हीं सींक प्यम ड GandhAi ringing ओम हीं सींक-क्यम डए नामँ, ओम हीं सींक रिंचा मुन डे नामँ, द्धिंक रा चन्हें करकने मिघृ आप तक दीच मोन। च्म भेबाबा कि आत्मा को आप इस बुलाने के लिए वली देनी होगी अली किसकी बली बाबाजी मैं तुम्हें बाद बताऊंगा अभी तुम प्रक्रिया में बाद आमज जालो जी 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 बाबाजी यह कप्तक जग जाएंगे अली के बाद यही तुम्हें आपसे पूछ रहे हूँ कि किसकी बली एरी और किसी कि तुम क्या कर रहे हो अरे परेशान कर दिया था तेरे इस पती ने बहुत पहनी नजर की बहुत सवाल पूछता था पैसो के लिए और मुझे पैसा कितना मिलता था सुर पचास परसे तो मुझे इसकी क्या जरुआता अब इस बिजनस पे सिर्फ मेरा हक है सिर्फ मेरा तुम यह जो में कुछ कर रहे हैं ना तुमें शीरोमनी बाबाजी छोड़ेंगे नहीं अरे मंद बुद्धी औरत यह मेरे साथ मिला हुआ है पूरे पचास लाग रुपे दिया हैं बाबाजी को तुझे उल्लू अनाने के लिए हम दोनों ने मिलकर ही ना तुछ से तेरे पती को मरवाया है वैसे एक और सर्प्राइज भी है तेरे लिए बताऊ वो जो तेरा भाई है ना वो भी मेरे साथ मिला वो है सब को खरीद लिया है मैंने सब को यह मैंने क्या कर दिया वही गिया है जो हम करना जाते थे तुमने जो गोली थी थी ना पोड़े के लिए अपने पती को उस गोली ने तुम्हारे पती को भगवान के पास पहुचा दिया सिरो मनी बाबा जी ने ये दवाई दी है आपके पती को खिला दीजे उनका फोरा ठीक हो जाएगा भगवान तुम लोगों को छोड़े गा अले अब जब हम भगवान के पास जाएंगे तब उनसे डील कर लेंगे लेकिन फिलहाल अब धुरवान के पास जाने का टाइम ना तुम्हार अगर अगर किसी ने जरा सी भी चला कि दिखाने की कोचिच की तो फिर मैं भूल भी चला दूगा अना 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 गलान अब प्लीज मिरे साथ जीजाजी से जोड़ी कुछ बहुत बड़ी बाद पताने हैं आपको बस दीदी के सामने ये कहना कि हम तीवाली देखने जा रहे हैं मैं चांता था एलोग जीजाजी के साथ इस सब करने मेले मैं उनसे नाराज था इसलिए बैएक गया और इसामिश के बात में आ गया और इनके साथ मिल गया लेकिन सब जब इसने मुझे दीदी को मारने के लिए का अपने हाथों से तो मुझसे नहीं हुआ सर तुन्हें हमारे साथ थारे चलावना ना मैरे एडिवू सर और तुझे भी 302 होगी और वहीं हराम से जील मेरे बैटकर अपनी तरंतिर क्रिया करना और दो को जिन्दा करना ने जलाए शरी दी वह शर्के तो मुझे मुझे माफ करते हैं दीदी सोच ज़री दीज़ए दीज़ए मेरे अधा विश्वास ने मुझे परबात कर दिया मेरे पती को मुझे चेंद दिया आप सभी ने ये कहवत तो जरूर सुनी होगे कि अब पश्टाए होत का जब चिडिया चुक गई खेत चंचल के पती की मृत्यू के बाद जब उसकी जान पर बनाए तब उसे इस बात का एसास हुआ कि वो अंध्य विश्वास के कितने गहरे भवर में फसी हुई थी हमारे देश में कई शेहरों में, गाओं में, कजबों में, महलों में इस तरह के तांतरिक चमतकारिक धोंगी बाबा घूमते रहते हैं जो हमें हमारा भला करने का जहासा देके हमें अंध्य विश्वास के गहरे कुए में धकेल देते हैं अगर चंचल ने एक बार भी ये सोचा होता, कि मरा हुआ इंसान वापस कैसे आ सकता है, कैसे कोई तंत्र विद्या के जरिये आत्मा को शरीर के अंदर पुन्हें प्रवेश करवा सकता है, अगर उसने अपनी बुद्धी मता का इस्तेमाल किया होता, तो वो अंधविश्वास के इस चक्र विउ में जरा भी नहीं पस्ती, अफसोस, चंचल ने अपने पती को तो खोई दिया, साथी साथ उसकी लास छुपा कर रखने की वज़े से उसे सजा भी मिली, रवी, अमिश, तांत्रिक शिरोमनी और चेले सदा दंद को भी 13 साल की सक्त सजा हुई, कतल करने के जुर्म है, कतल की साजिश करने के जुर्म है, और धोका धड़ी करने के जुर्म है, ये जरूरी है दर्शकों कि हम अंद विश्वास के प्रचार प्रसार से हमेशा दूर रहें और अलट रहें, इसी के साथ मैं आमिद पच्छोरी, आज की इस कहानी में विदा लेता हूं पिर मलाकात होगी एक सची घटना के साथ, तब तक याद रखिएगा, क्राइम से अगर बचना चाते हैं, तो अलट रहें, क्राइम अलट, जुर्म के खिलाफ, आवास